एक समय की बात है एक जंगल में दो दोस्त रहते थे एक अमीर था दूसरा गरीब अमीर दोस्त अपने संपत्ती पर गर्व कहता था उसके पास बड़ा घर लगजरी कारे और वो आराम दायक जीवन जीता था वो धन दोलत की बज़े से समाज में माइनता पराफ्त करता था दूसरा दोस्त गरीब था उसके पास संपत्ती की कमी था और वो गरीब के कारण जिन्ती तरहता था वो बहुती महनती था और समय समय पर कठनाईयों का सामना करने वाला वेक्ती था लेकिन उसके पास समाज में समान कम एक दिन गरीब दोस्त अपनी मन की बाते अमीर दोस्त को बताने के लिए उसके घर गया उसने उसे अपनी संगर्स भरी कहानी सुनाई अपनी मसकतों और दुखों के बारे में सुनाया उसने अपने सपनों और आकर्चाओं के बारे में भी बताया अमीर दोस्त ने सभी कहानियों को ध्यान से सुना और उसके गरिमा और आवस्राओं पर ध्यान दिया उसने अपनी दोस्त को संबोधित करते हुए कहा मैं समझता हूँ कि तुम मुश्किलों का सामना कर रहे हो लेकिन अपनी कठिनायों से हार नहीं मानना चाहिए संगर्सी ही सफलता किचा भी होता है धरीब दोस्त ने अपने दोस्त का बचनों को समझा और सर विव को मजबूत करने का निर्ना लिया वो मेहनत और संगर्स के माय दम से अपने लच्छों की और आकरसन हुआ वो अधिक प्रियास करने लगा नए अवसर ढूनने और अपनी लच्छों का प्रियोग करने लगा धिरे धिरे उसकी मेहनत और संगर्स ने फल दिया और उसने अपने संपत्ती बढ़ाने में सफलता प्रप्ती, वक्त बितने लगा और अमीर दोस्त अपने संपत्ती से गरस्त रहा, उसकी अधिक्तम धन दोलत के बावजुद उसका अंत सस्त सुनाई था, उसे अपने जीवन में खुसी और संतुष्टी की कमी महसूस होती थी एक दिन अमीर दोस्त गरीब दोस्त पो मिलने आया और उसे अपनी असंतुष्टी जनक इस्तिती के बारे में बाताया, उसने कहा मैं तो धन के बावजुद खुस नहीं हूँ, मेरे पास सारे खुसी है लेकिन संतुष्टी की अनभूती नहीं होती है, गरीब दोस्त ने पास आनन्द और संतुष्टी की कीमतवान भावना है, अमीर दोस्त ने गरीब दोस्त से प्रश्ण किया, तुम्हारे पास इतनी संपती नहीं है, फिर भी तुम खुस कैसे हो, जबकि तुम्हारे से मेरा ज़्यादा संपती है, गरीब दोस्त ने मुस्कुराते हुए कहा, अमीर मन की बात है, गरीबी तो सिर्फ बहारी इस्तितियों का अनुभव है, बाकी खुसी और संतुष्टी आंतरंग इस्तितिया है, जो हमारी मन से उभारती है, सच में यार पैसो से खुसी और सांती नहीं खरी दी जा सकती है, असली खुसी और संतुष्टी मन की सांती आ अपने करतियों के निर्वाहन में पाई जाती है आप हमारे वीडियो को एक लाए अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सस्क्राइब कर ले